हलो फ्रेंड्स रादे रादे विल्कम बैक टू माई चैनल मैं हूँ सिम्मी तो आज हम बनाएंगे टमाटर के पूरिया जो खान में बहुत ही लजीज होती हैं और आपको बहुत पसंद आने वाली हैं पूरिया तो आपने बहुत खाई होगी पर एक बार इसे जरूर आ अधा कप सूजी एक चंबज गरम मेशाला एक चंबज हल्दी पाउडर एक चंबज साबू जीर आधा चंबज अजवाईं एक चंबज धनिया पाउडर आधा चंबज कशूरी मेथी में नमक स्वाधनुस आप जिंजर गारलिक Рे पेष्ट सोखीलाल मिच्छी धनिया ब टमाटर, मैंने तीन टमाटर लिये हैं, अब हम इसकी बनाएंगे, प्यूरी, तो मैंने यहापर मिक्सर जाल लिया है, तो मैं टमाटर कट करके डाल देंगे, डाल देंगे सुखी लाल मुक, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा हमारे पूली में, तो मैंने यहापर बाउल लि लगते हैं धनिया पाउडर कसूरी मेथी जीरा जवाइन गरम मसाला हल्दी पाउडर जिंजर गालिक पेश्ट नमक सौद नुस्वाइब हाली धनिया पत्ती तो में नहीं पर टमाटर प्यूरु बना ली है हम इसे से अपना आटा लगाएंगे हम पानी का बिल्कुल युज नहीं करेंगे तो हम इसे मिक्स कर लेंगे और थोड़ा फड़ा प्यूरु डालकर सक्त आटा गुथेंगे हम इसमें पानी का बिल्कुल युज नहीं करेंगे प्यूरी से ही अठा लगाएंगे तो डूब हमारा रेडी हो चुका है अब इसे हम 10-15 मिनिट तक रख देंगे रेष्ट करने के लिए तो 10-15 मिनिट हो चुके है तो आटा भी हमारा तयार हो चुका है अब इसमें थोड़ा सा तेल लगाके इसे ग्रिश कर देंगे और इसे मसल लेंगे अच्छी तरह से अब में इसकी छोटी छोटी लोईया तोड़ेंगे इसी तरह से हम अपनी सारी लोईया बना लेंगे तो मैंने सुखाटा लिया है उसमें हम कोट करके इसकी बनाएंगे पूरिया इसी तरह से अपनी सारी पूरिय बना लेंगे इस पर मैंने तील भी रख दिया है तेल भी मारा गरम हो चुका है तो पूरिया भी मैने सारी बेल ली था में केक करके तेल में अपनी पूरिया डालकर दल लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक अभी सेंपलेट देंगे तो फिर्स तयार हो गई हमारी पूरियां अभी सेंपलेट में निकाल लेंगे आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में बना सकते हैं बच्चों को बहुत पसंद आएंगे इसी तरह से में अपनी सारे पूरियां तल लेंगे अभी सेंपलेट फिर्स यह में अपनी सारे लेंगे तो प्रिंट्स तयार है हमारी टमाटर की फूरियाँ एक बार आप जरूर च्राई करेंच अगर मेरा बीडियो तक तक करी अट pikत जो रख्चा लगें कि लाइक करिए प्रें करीव प्रस्ट्राइब करिए बी लाइकों को पीप को जीर करना है अप्री हमारी है धिए आपके सबसे करने पोगी चुम हुआ तुम इंपे ने इडिट इप्सा तप्रिबबाए्ट